हेलो डॉक्टर्स मेरा नाम है डॉक्टर असर और मैं आज आपके लिए एक बहुतरिन वीडियो लेकर आया हूँ वैसे तो मैंने तीन-चार वीडियो पहले से ही बना कर रखे है लेकिन उसके एडिटिंग में कुछ प्रॉब्लम हो गया या वो जैसे रमजान चल रहे है रोजा है ऑस्पिटल है तो एडिटिंग तोड़ा जल्दी-जल्दी करने में थोड़ा सा मिसमैच हुआ है अगर आप एडिटिंग तोड़ा सा दिक्कत आएंगी आपको थोड़ा सा वो गंदा लग सकता है एडिटिंग लेकिन नौलेज अच्छा है वाइस उसमें अच्छी है अगर आप एयरफोन लगा कर सुनो तो आपको काफी अच्छी वो लगेगी इंफोर्मेशन एक इस तरह के से पीडिएफ में या डोजेज आपको बताए जाते हैं तो आप तो डॉक्टर हो आपको माशालला से तमाम डोजेज बता है और काफी अमॉक्सिसलीन के बारे में आपको इंफोर्मेशन होगी लेकिन आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि हम बैक्टिरिया के हिसाब से कैसे इसका यूज़ कर सकते हैं और कहाँ पर एमॉक्सिसलीन, एम्पिसलीन और पिप्रसलीन बहुत अच्छा वर्क करती है तो ह साइट और्गनिजम के हिसाब से इसको पढ़ने वाले, ऐसे पीडियेफ पर मैं भे आपको पढ़ा सकता हूँ, डोजेज बता सकता हूँ, लेकिन ये ओल्ड तरीका हो गया, ठीक है हम पढ़ने वाले है, कोवीड के बाद से जो पेंडमिक के बाद से जो सुच्वेशन आपको वीडियो अच्छा लगेंगा, बिटल एक्टमेस गूरूफ तीन तरह के होते, सिफिलोस्पिरिन, पेनिसलीन और कार्मेपेनल, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले है, पेनिसलीन गूरूप की, जो जीपी में हम यूज करते है, इसमें होता है, एमोक्सलीन, एम और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करते, अभी हम बात करने वाले है, एमोक्सलीन के कवरेज की, एमोक्सलीन, ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव दोनों ही बैक्टेरियों को कवर करता है, अधर इन्फरमेशन जैसे के डोजेज और कहा पर ये वर्क करती है, ये तो जिसे आपको हर वीडियो में नेट पर मिल जाएंगा, लेकिन इस वीडियो में जो आपको इन्फरमेशन मिलने वाली है, वो बहुत खास है दोस्तों, तो डॉक्टर्स जैसे ग्राम पॉजिटिव में कौन से बैक्टेरिया होते है, स्टेप्टोफाइलस, स्टेप् यूज होंगी, ये अपर रेस्पिरेटरि ट्रैक और साथ ही इसकीन और सॉफ टिशू इन्फिक्शन जैसे सेलोलाइटिस, एपसेस और डियाबिटिक फूड में भी इसका बहुत अच्छा यूज है, इसका बहुत अच्छा कवरेश है, अगर दॉक्टर्स आपको ये नही आपको इसका बता दूँ, अगर आप इसे डाइबिटिक फूड के लिए या आप इसे सेलोलाइटिस, इसकीन सॉफ टिशू इन्फिक्शन में यूज करें तो आपको इसके इसका बहुत अच्छा कवरेश है, और दॉक्टर्स इसकी एक खास बात आपको बता दूँ, अग आप इसे सेलोलाइटिस, इसकीन सॉफ टिशू इन्फिक्शन में यूज करें तो आपको इसे इन्फूजन के जरीए यूज करना है, जिससे ये पुरी तरह से कॉंसेंट्रेट हो और आपको बहुत अच्छे रिजल्ट इसके देखने को मिले, अगर इसकी एक खास बात की जाए, तो जब भी आप किसी को एमॉक्स अपने परचे पर लिख रहे हो, तो उससे एक बार जरूर पूछ ले, क्या उसे एमॉक्स से ये किसी ड्रग से इलर्जी है, या उसको कभी एनफ्लैटिक हुआ है, अगर ऐसा है, तो आप उसको एमॉक्स लिखने से ठोड़ा डरे है, उसको लूज मॉशन का प्रॉबलम देखने में आ सकता है, अगर आप एमॉक्स यूज करते हो, किसी को प्रिस्क्राइब करते हो, और किसी को साथ से आट डीन के बाद लूज मॉशन लगते है, जिसमें म्यूकस और बलड होता है, तो आप समझ ले, क्या आपकी एमॉक् दिया, क्योंकि एमॉक्स सिलीन गुड बैक्टिरिया के साथ गुड बैक्टिरिया को भी मार देता है, जिसकी वज़ा से वही पर एक बैक्टिरिया जो बहुत जादा जान लेवा हो सकता है, आपका वो ग्रो कर जाता है, जिसे सी एल डिफिशेल सी कहते हैं, तो वो बढ़ जाता है, और आपको यह वीडियो काफी इनफरमेटि लगा होगा, और काफी अच्छी इसमें इनफरमेशन है, और अगर आप चाहते हो कि मैं आपके लिए बैक्टिरिया के ऊपर वीडियो लेकर आँओ, कि कौन से बैक्टिरिया कहां पर वर्ग करते हैं, जैसे ग्राम पो होते हैं कहां पर अटैक करते हैं और कौन सी मेडिजिन इसमें देना चाहिए तो मैं आपके लिए जल्द लेकर आऊँगा लेकिन आपको इस वीडियो को शेयर करना है और अगर आपको किसे टैबलेट के बारे में इंफोर्मेशन चाहिए तो आप कमेंड करें मैं आपको उस पी में यूज होने वाले उस टैबलेट के बारे में एक वीडियो बनाऊँगा जिसमें अदर से हटकर इंफोर्मेशन होंगी बिटल एक्टम के अदर जो गुरूप है सेप्ट्रेग्जॉन के बारे में उसके पाचो गुरूप के बारे में पाचो तरह की जो जनरेशने फ ब्रॉड स्पेक्ट्रम मेडिसीन होती है आईवी से बहुत अच्छा इसका रिजल्ट होता है इसके एक खास बात कि आगर आप इसे इनफुजन से यूज करें तीन से चार घंटे लगा कर रखे और फिर यूज करें तो ये वेल कॉंसेंट्रेट होता है और बहुत अच्छ को भी कवर करते है और अगर आप इसे देते हो तो आपको पता है कि ऐसे सीवेरिटी में यूज करते हो जैसे केए अपर रेस्पिरेटरेटरेट डाइक का जो सीवेर इंफेक्षन है लोवर रेस्पिरेक्टरेटरेट door का सीवएर इंफेक्शन umच्शिवμα ठो जो इबी पै उसको भी यह कवर करती है तो एक बहुत अच्छी ड्रग है इसे ओपेडी में हर किसी चीज के लिए यूज ना करें क्योंकि रेजिस्टन बहुत जल्दी आ जाएगा फिर बाद में हमारे पास लगाने के लिए कुछ नहीं रहेगा पीब्जो किड्नी डिसीज में भी दी जाती है लेकिन इसके किड्नी डिसीज में डोजेज अलग होते है क्रियेट नाइन ये क्रियेट के हिसाफ से डोजेज होते है जिससे अगर वहाँ पर इंगेज जादा होगा तो मुझे वीडियो बनाने में एडिट करने में टाइम लगता है तो मुझे मज़ा आएंगा और वो वीडियो आपको डेफिनेटली बहुत अच्छे लगेंगी तो बस आज के लिए इतना ही डॉक्टर मिलते हैं ऐसी वीडिय देखियो आपको अच्छे लिए ढूएंगा.